पारशिवनी शहर से होते हुए राष्ट्रीय महामार्ग निर्माण कार्य पिछले तीन साल पहले किया गया था। महामार्ग के बीचों बीच एलईडी लाइट लगाते गए, जिससे रास्ते से गुजरने वाले छोटे बड़े वाहन चालकों के लिए सुविधा की थी। पारशिवनी न्यायालय से ग्रामीण अस्पताल छत्रपति शिवाजी महाराज चौक से लेकर पालोरा फाटा करीबन दो से तीन किलोमीटर तक एचजी इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी ने खंभों पर एलईडी लाइट लगाते थे, जिससे रात के अंधेरे में उजेला लगता था। साल दो साल नियमित इन्हें लगाया गया। बिजली के खंभों की एलईडी लाइट रात के समय रास्ते पर उजाला दे रहे थे, मगर साल भर होने के बाद भी बिजली विभाग का चौदह लाख पचास हजार रुपए का बिजली बिल कंपनी ने अदा नहीं किया। बिजली बिल अदा करने के लिए बिजली विभाग की ओर से कंपनी प्रशासन को बार बार सूचित किया गया। आखिरकार बिजली बिल अदा नहीं करने से बिजली विभाग की ओर से कार्रवाई करते हुए इन खंभों पर लगे एलईडी लाइट की बिजली सप्लाई काट दी गई। ऐसा होने से लगाए गए बिजली खंभों की बिजली विभाग ने कट कर दी, जबकि इस लाइट का बिजली बिल अदा करने के लिए बिजली विभाग के अधिकारियों ने एचजी इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी को दो बार खत भेजकर बिजली बिल अदा करने का अनुरोध किया था, मगर एचजी इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी ने इस अनुरोध का संज्ञान नहीं लेने से आखिरकार बिजली विभाग को मजबूरन लाइट की बिजली काटनी पड़ी। तब से पारशिवनी शहर में लगे हाई मास्ट लाइट के साथ लगे एलईडी लाइट की गुल कर दी। बिजली गुल होने से रात के समय सड़कों पर अंधेरा छाया रहता है, राहगीरों को अंधेरे में आना जाना करना पड़ रहा है। वहीं वाहन चालक भी अंधेरे से रास्ता पार करते नजर आ रहे हैं, जिससे कभी भी अंधेरे का सहारा लेते हुए छेड़छाड़ और अप्रिय घटना होने की आशंका जताई जा रही है। वहीं अंधेरे की वजह से कभी भी भीषण दुर्घटना होने का खतरा मंडरा रहा है। तीन साल पहले बनाए गए मार्ग पर आज बिजली बिल अदा नहीं करने से रास्तों पर अंधेरा छाया हुआ है, जिससे राहगीरों के साथ छोटे बड़े वाहन चालकों को मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। इसलिए इस रास्ते पर लगे बिजली खंभों पर लगाए गए एलईडी लाइट तुरंत शुरू करने की मांग नगरवासियों द्वारा की जा रही है। एचजी इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी की या राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण दोनों में तीन साल का मेंटेनेंस का काम एचजी इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी की ओर से था। इस तरह की जानकारी प्राप्त हुई। तीन साल पूरे होने के बाद बिजली विभाग का बिजली बिल कौन अदा करेगा, इस बारे में दोनों में सहमति नहीं होने से आखिरकार इन खंभों की बिजली सप्लाई बिजली विभाग ने काट दी। आने वाले दिनों में इसी तरह का आलम रहा तो अंधेरे में ही राहगीरों को, वाहन चालकों को आवागमन करना पड़ सकता है। इसलिए यहाँ के स्थानिक विधायक सांसद ने इस समस्या को सुलझाने के लिए कदम उठाना जरूरी है। पारशिवनी से BCN news के लिए संवाददाता रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।